और शली अब अगली ख़वर का रुख कर लेते हैं दिल्ली में केजरिवाल और LG के बीच जंग जारी है साथ दिनों से केजरिवाल LG हाउस पर अपने तीन मंत्रियों के साथ धरने पर बैठे हैं और आज शाम पाच बजे केजरिवाल की पार्टी प्रधान मंत्री आवास का घेराओ करने वाली है तो सियासी सरगर्मी बहुत तेज़ एक बार फिर से दिल्ली में आम आदमी पार्टी की तरप से आज प्रधान मंतरी आवास का घहराओ किया जाएगा शाम पाच बजे का वक्त इसके लिए मुकरर किया गया है और आपको बता दें कि बी जे पी भी इसके विरोध में परधा रही है तरह असल बी जे पी का यह कहना है कि अरविन्द केजरिवाल यए नाटक कर रहे हैं आपको दिखाते हैं बी जे पी ने किस तरीके से आज परधाशन किया ये दो तस्वीरे आप देखिए धरने पर केजरिवाल और दूसरी तस्वीर बीजे पी का भी प्रदर्शन देखने को मिला है सवाल ये है कि दिल्ली में कब खत्म होगा ये दंगल कि दिल्ली में पानी की किल्ला थे कई लाकों में ऐसे देखिए मटका फोड़ते हुए नजर आए भारतिय जन्ता पार्टी के कारिकरता और केजरिवाल हाई हाई के नारे लगाए गए और फिर से आपके सामने एक तस्वीर है ये बीजेपी का प्रधर्शन है मास्क लगाकर आप देखिए मास्क लगाकर किस तरीके से प्रधर्शन करने के लिए पहुँचे भारतिय जन्ता पार्टी के कारिकरता ये नेता है कई इनमें बड़े नेता भारतिय जन्ता पार्टी के जिन्होंने अरविंद केजरिवाल समेत उनके जो मंत्री है सत्यंदर जैन उनकी ये मास्क लगा रखी है केजरिवाल की पार्टी शाम पाच वजे पीएम हाउस का घहराव करने वाली है लेकिन दिल्ली पुलिस का ये कहना है कि इसके लिए कोई इजाज़त नहीं ली गई है दिल्ली पुलिस नई दिली डिस्टिक के पास कोई भी प्रोटेस्ट मार्च की पर्मिशन आमाधी पार्टी द्वारा अप्लाई नहीं की गई है और अधर्वाइस भी प्रोटेस्ट बार्चिज रेजिदेंशल एरिया में या रेजिदेंशिज की तरफ पर्मिटेड नहीं ह होती और साथ ही नहीं दिली इलाके में इस समय धारा 144 ऑल्रेडी इंपोस्ट है डेली पुलिस ने इलाबोरेट अरेंजमेंट लगाया है किसी भी किसम का कानून का उलंगन नहीं किया देने जाएगा दिया जाएगा और मल्टिपल लेयर ओफ यहां पे अरेंजमेंट है और इ और यह बनाया गया है अरेंजमेंट और साथ ही इसमें प्रोटेस्ट के दोरान जब अगर जुरूरत का अनुसार कुछ मेट्रो सेशन्स खासतोर पे जो की न्यू डेली एरिया के हैं जैसे पटेल चौंक, उद्योग भवन, सेंटरल सेक्रेटेरेट और लोक कल्यान मार्ग इनका एक्जिट कुछ देर के लिए बंद किया जाएगा